और यहां से इनकी यह वाली चावी पहुंचानी है अभी उपर गाउं तक इस वाली ड्रॉन पे चावी बानते हैं और उसके बाद इसको सीधे उपर गाउं में बेजिंगे बाई बस मुझे अब एक ही चीज का डर है कहीं यह रास्ते में कहीं घिरे ना यह देखो पूरा सिं अभी मैं जा रहा हूं वापस तरसाली वाले घर मौसम भी देखो सुवे सुवे बड़ा प्यारा उरख है बढ़िया वाली दूफ है और सुवे सुवे के टाइम पर आज कल जो घने काले बादल दिखाई देथे बारिस वाले वह अब नहीं है अभी मैं यहां भाबी लोग में होता है तो दिन में आराम से दो तिन चकर तो लगी जाते दूर है एक बार जाओ फिर ऐसा होता है बाई कि अब या तो सुवे के टाइम पर जाना सही रहता है या तो सीधे साम के टाइम पर और यहां नीचे खेतों में न इस वाली जगे पर देखो बबू लेटा हुआ ए आरम से अरम से डबू मैंने कहा था ना कि मैं घर में नहीं पहुंचा डबू सी मुझे ले नहीं यहां आ गया रास्ते में भाई तो चलो मैं वापस जाने का नाटक करता हूं अभी देखना आप चल भाई भाई ए और आज नहीं मुझे फिर से जो अपना यह जियोए एर फैवर है इसको ठीक करना है लो एब्रीवन गुड़ मौनिंग नमस्ते स्वागत्यापका हमारे एक और ने ब्लोग में उत्राखन के इन खोब सुरत पहाड़ों से पहाड़ों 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 अब यहां सुबह के टाइम पर हमारे घर में भी कोई नहीं है बड़ी मां और मां खेतों में गिये हैं ताउजी गाए बेलों के साथ और पापा जी उपर नहीं वाले घर में चले गिए भाई तो ऐसे इस वाले टाइम पर घर में कोई भी नहीं रहता यहां किचन में भी ताला लगा हुआ है और घर में वी दर कोई नहीं सिर्फ डबू आया अभी जब मैं घर में आया अब घर में आते ही देखो भई इस वाले पेड़ पर पक्छी भी आ गई अभी जिसको मैं खाना देता हूँ आज कल रोज घर में लेकिन अभी यहां कीचन में ताला लगा हुआ है तो अभी समझ में नहीं आ रहा है कि उसके लिए क्या ऐसी चीज दूँ कि जो अभी खा सकता है तो चलो जी जिन भावी जी को मैं सुवे सुवे ढून रहा था वो यहां पर अभी घाश लेकर आ रहे है चावी बेज नहीं है बल भावी जी अभी मैं जा रहा हूँ उपर भावी लोगों के यहां पर वहां पर कुछ जरूरी सा काम है ठीक यहां उपर में जाना है मुझे और यहां से इनकी यह वाली चावी पहुंचानी है अभी उपर गाउं तक अभी मैं करने वाला हूँ एक खतरनाक वाला एक्सपेरिमेंट ये वाली चावी अभी उपर गाउं में पहुचाना बहुत जुरूरी है दूप भी बहुत तेज है और जो भाया जी है वो आदे रास्ते तक आगे तो फिर वो यहां चावी के लिए आएंगे फिर यहां से रहा हूं भाई तो ये सिंगल चावी है तो इसको मैं अच्छे डंग से टेप की साहितासे ने यहां पर चिपका दूँगा बस यह कहीं घिरे ना मतलब टेप लगाना पड़ेगा इस पर अब ड्रॉन पे मैंने चावी को अच्छे डंग से टेप से तो लगा दिया है बस अब तयारी करते हैं चाबी को उपर गाउं में वेजने की जय वोलेनाथ अच्छे से चाबी उपर पहुंच जाए भाई अब भाईया आधे रास्ते में पहुंच गए हैं अखी के घर पे तो मैंने कहा है कि उनकी छत में रहना आप मैं ड्रॉन को वह ही पर वेजूँगा यह देखो भाई अभी यहां पे रेड दिखा रहा है और 14-15 सिंग्नल है तो साइद मुझे लग रहा है जो उपर से हमने यह टेप लगाया है तो इसकी वजाए से कुछ प्रोब्लम आ रही है 14 या 15 से आगे नहीं बढ़ पा रहा है जीपेस सिंग्नल तो अभी बड़ी मुश्किल से मैंने वह वाला टेप निकाला फिर से नया टेप लगाया है और अभी जीपेस सिंग्नल यह देखो जी वाइट तो हो गया मतलब 21 आ गया है अब उड़ा सकता हूं मैं ड्रॉन को ड् कि अगे अगे में अखी के घर पर पहुंचने वाला है ड्रॉन अभी मता थोड़ा एक्साइडमेंट हो रही है और मुझे वहां पे च्छाथ में कोई दिखाई भी दे रहा है भाई बाई वाएंपन ऐसे करें जैसे हेलिकोप्टर को लेंड़िंग नहीं करवाता है एक आदमें ऐसे जैसे ड्रॉन वहां पर पहुंचा पूरा सिंग्नल लॉस्ट हो गया अब पता नहीं मुझे पता नहीं कि ड्रॉन लेंड हुआ कि नहीं हुआ ये देख़ो बाई पूरा स हो गया कुछ भी इमेज यहां नहीं आ रही है कि फॉन कर फॉन कर वह जगह न थोड़ से ऐसी गैरी हो गई है अगर हाइट पर हो दे तो सिंगनल प्रोपर आ जाता है अरे अच्छा यार यह सिंगनल लोश्ट हुए गया जैसे ड्रोन वहां पर लेंड हुआ तो पूरा सिंगनल लोश्ट हो गया अब मुझे न फिर से वह ड्रोन कहीं ऐसी सिंगनल वाली जगह पे लाना पड़ेगा ताकि फिर से मैं वहां से ट्यकॉप कर सकूं भाई नहीं तो कोई गाल पड़ेल वांकि ड्रोन वाँ नीचे के साइड लेके आना पड़ेगा ताकि मैरेको यहां पर सिंगनल मिलै अच्छे से तो ट्यक्राइड जाओ यहां पर अखी भी है तो मैंने अखी को बोला ड्रॉन को पकड़ के चट के किनारे साइट आजाओ पकड़ी दोर वा ता मने आया अच्छा ठीक है फिर मैं उडाता हूं फिर यहां से तो चलो भाई फानेली सिंगनल मिलने लग गया है यहां पर मुझे इमेज भी मिलने लग वीडियो फुटेज के रूप में भावी जी किफचिती बजा दीने अभी आपको जाना पड़ता नहीं तो भाई कुछ चीज अपने पास हो तो भाई चलो भाई उसका ऐसे रूप में भी फायदा उठाना चाहे कभी कभी आज पहली बार किया तो चलो आज अच्छे डंग कर दिया तो चलो भाई फाने लिए हमारा ड्रोन भी यहां पर देखो घर के लिए आ गया है चलो जी अभी दिन के लंज का टाइम भी हो गया है यहां पर बावी लोगों के भी दो गर है एक घर ये वाला है एक उपर रासी गाउं में है जहां पर हमारा नया गर ना उसी के तो यह भी आजकल वहीं पर रहते हैं और एक आदमी यहां पर काम करने के लिए आता है यहां पर क्योंकि यह गाई, वैल, भैंस, खेतिवाड़ी भी यहीं पर है तो यह कुछ बात है बाई अब यहां पर यह वाला कालू भी इनी का है कालू बाई बाई पंजा अरे बंजा दे गदा कहीं का गदा नहीं कुटा कहीं का अब यह भी देखो भाई मेरे साथ ही आने लग गया अभी इनको थोड़ा भाव दो यह पीछे पड़ी जाते हैं तो चरो जी आज की खाने वबना है आलू की थिच्वणी और चावल अभी थोड़ी देर तक तो अच् इंदर धनुस बनता है तो यह देखोवे हल्का यहां पे इंदर धनुस बनने लग क्या अभी वाली जो यह बारिश लग रहे ना यह सिर्फ यहीं लग रही है यहां से लगबग एक किलमेटर आगे यह वाली बारिश नहीं लग रहे होगी क्योंकि यहां की सैट उपर पहाड़ों में देखो एकदम घने से बादल लगे हुए है बीच में आसमन खाली है और नीचे की सैट से तो आसमान जगह जगह ऐसे ही साब दिखाई दे रहे है त लेकिन अभी ऐसे ही बारिश लग रही थी तो फिर नहीं गया मा बड़ी मा और ताउजी यहां नीचे गौसला के पास में गये हैं अभी मैं अपनी गौसला के साइड आ रखा हूँ और हलकी हलकी बारिश अभी भी लगई जा रही है और अबना मोसम दीरे-दीरे कुछ दि आपना गोशला बनाती ना उस पक्षिने गोशला बनाना तो सुरू किया था लेकिन बनाया नहीं यह लका सही बनाया और कुछ टाइम पहले मैंने भी एमेजौन से दो गोशले और किये थे और स्रीनगर गड़वाल में मैंने ओड़र किये थे क्योंकि यहां पर तो सामान आता नहीं और जिनके रूम पे वो ओडर आया था ना तो उन्होंने रूम सिप्ट किया उनको लगा ये कवाड़ा है क्याकि वो एकदम ऐसे जड़ों से बना हुआ था तो उन्होंने वो कवाड़ी में डाल दिया और उसके बाद मैंने ओडर नहीं किया कोई नया वाला अज तो यहां नीचे कि सैट से आसमान में भैंकरवाली बिजली चमक रही है जोड़-जोड़के आउज हैं आसमान में हो रहे है अभी ये देखो बाप्रिबा जब यह आसमान वे कि lookingnow में तो उस typ दिन शीजह लायट चले जाती है और आज भी अभी रात होते होते लैट चले गई है बारिस्टेज लगनी शुरू हो गई है वाई